दोस्तों आज हम बात करेंगे आर्थराइटिस के ट्रीटमेंट के बारे में। एक वीडियो बनाया था आर्थराइटिस क्या होता है कारण, वो देख लेना आप, उसमें आपको सब कुछ जानकारी मिल जाएगी। बट इस वीडियो में अपन समझेंगे सिर्फ और सिर्फ एलोपैथिक ट्रीटमेंट कि कोई भी ऑर्थोपेडिशियन आर्थराइटिस के मरीजों को क्या क्या दे सकता है या आपको क्या इस्तेमाल करना चाहिए। उससे पहले रिक्वेस्ट हमेशा की तरह यही है कि भाई कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लेना चाहिए, ठीक है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्या होता है, आर्थराइटिस में दर्द होता है, दर्द बहुत तेज़ होता है, उठते बैठते पालती मारते गाड़ी में चढ़ते वो दर्द होता है। तो उस दर्द से आराम देने के लिए सबसे पहले पेन किलर्स दिए जाएंगे, ठीक है। तो एनाल्जेसिक दवाइयाँ होती हैं कुछ, वो दी जाती हैं। तो सबसे बेस्ट होता है डाइक्लोफेनिक। तो डाइक्लोफेनिक का टैबलेट दिया जाएगा, 50 मिलीग्राम का सस्टेन रिलीज टैबलेट आप चला सकते हैं सुबह शाम खाने के बाद, एक हफ्ता दो हफ्ता चलाया जा सकता है, कोई बुरी बात नहीं है। 15 दिन तक भी चलाया जा सकता है, जरूरत पड़ने पर महीने महीने तक खिलाती है, ठीक है। तो एक हफ्ते अपन पकड़ के चलते हैं, एक हफ्ते आपको सुबह शाम डाइक्लोफेनिक की टैबलेट देना है खाने के बाद। और यहाँ पे टॉपिकली भी एक डाइक्लोफेनिक का जेल लगाया जा सकता है। डाइक्लोफेनिक का 1% का जेल आता है, उसको मलना है, रब करना है जिस जगह पे आपको गठिया हो रहा है, आर्थराइटिस हो रहा है, उंगलियां हों, घुटने हों, एड़ी हो, कमर हो, कहीं पे भी उसको मलना है। तो क्या होगा, टॉपिकल एक्शन देगा तो जल्दी आराम मिलेगा। तो ये है दूसरा। तीसरा ये है कि जब आप इतने इतने दिन तक डाइक्लोफेनिक सोडियम देंगे तो क्या होगा, पेट में गैस बनेगी, एसिडिटी बढ़ेगी, तो बंदे को एक समस्या तो है ही ऑलरेडी, तो अब वो उसका पेट खराब होने लगेगा। तो उस चीज़ से बचने के लिए रेबिप्राजोल, पेंटाप्राजोल, ओमिप्राजोल, कोई भी पीपीआई चला सकता है। पीपीआई ड्रग देना पड़ेगा, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स। तो यहाँ पे अपन पकड़ चल लेते हैं रेबिप्राजोल, ठीक है। अगर कॉम्बिनेशन में डोमपेरिडोन मिल जाता है तो और अच्छा है। तो रेबिप्राजोल का 20 मिलीग्राम का आप टैबलेट दे सकते हैं। अब वो बहुत सारे नाम से आता है, आप देख लेना, रावेज डी, रोजो डी, ऐसे कर करके आता है। तो क्या करना है, रेबिप्राजोल 20 मिलीग्राम, ठीक है, ये दिन में एक गोली खाने से पहले देना है, सुबह सुबह नाश्ते से पहले। तो इससे क्या होगा, 24 घंटे तक जो है गैस वगैरह नहीं बनेगी पेशेंट को। तो ये कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आराम नहीं मिलता है तो डाइक्लोफेनिक का इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन भी लगाया जा सकता है, ठीक है। गोली खा रहा है पेशेंट तो उसको दर्द में आराम नहीं मिल रहा है तो इंजेक्शन भी लगा सकते हैं। तो डाइक्लोफेनिक का जो है इंजेक्शन लगाया जा सकता है, पचहत्तर मिलीग्राम, पचहत्तर मिलीग्राम का इंजेक्शन 3 दिन तक लगाया जा सकता है। इससे क्या होगा, आराम मिल जाएगा। साथ में हमें एक स्टेरॉइडल ड्रग चलाना होगा। प्रेडनिसोलोन आता है दोस्तों 5 मिलीग्राम, ओमनाकोर्टिल या बायोसोलोन कोई भी दे सकते हैं आप। तो ये जो पेन, जो स्टेरॉइडल ड्रग्स देंगे अपन, तो इससे क्या होगा, इन्फ्लामेशन कम होगी, इन्फ्लामेशन कम होगी। तो ये भी सुबह शाम चला जा सकता है, प्रेडनिसोलोन 5 मिलीग्राम।
सुबह शाम सात दिन तक। तो ये ही होता है, बेसिक ट्रीटमेंट यही होता है। किसी भी ऑर्थोपेडिक के पास जाओ वो यही देगा, ठीक है। लगता है कि बहुत बड़ा ट्रीटमेंट लिखा है, बहुत महंगी महंगी दवाइयाँ लिखी हैं, है ना, क्योंकि वो पर्चा रहता है बड़ा, हज़ार बारह सौ फीस देते हैं आप, तो उस पर इतना लिख के देता ही डॉक्टर। डाइक्लोफेनिक, रेप्राजोल और यही सब तो है। अगर उसका ज़्यादा इच्छा है तो वो विटामिन डी थ्री भी दे सकते हैं आपको, वो अपनी इच्छा है, श्रद्धा भाव है कि आप विटामिन डी थ्री साथ में खा लो, कैल्शियम साथ में खा लो, च्यूएबल टैबलेट खा लो, फ्लेवर वाली खा लो, पैसा ज़्यादा है तो। There are so many methods for increasing vitamin D, calcium in your body. तो खैर what ever, इतना तो बेसिक ट्रीटमेंट है, आपको ये करना पड़ेगा। वहीं बात की जाए रूमेटॉइड आर्थराइटिस में, तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस में क्या होगा, वहाँ पे आइबुप्रोफेन सबसे बेस्ट होता है। पेन किलर की बात की जाए, अगर रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो रहा है, मतलब कि हड्डियों में जो उंगली वगैरह में, रूमेटॉइड का क्या मतलब होता है, पूरी बॉडी में होता है, किसी भी तरह का जॉइंट दर्द करता है, तो वहाँ पे अगर आप आइबुप्रोफेन देते हैं, नॉर्मल सा जो ब्रूफेन टैबलेट आता है, उससे भी आराम मिल जाता है। और इसकी खास बात यह है कि भाई ये प्रेगनेंसी में भी दिया सकता है, ठीक है। तो आइबुप्रोफेन दे सकते हैं और डाइक्लोफेनिक का हंड्रेड मिलीग्राम का सस्टेन रिलीज टैबलेट दे सकते हैं। डाइक्लोफेनिक आपको प्रेगनेंसी में नहीं देना, ठीक है। अभी कई लोग सोच रहे हैं मैंने यहाँ पर ट्रामाडोल नहीं बताया, ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। इतना दर्द नहीं होता है कि बर्दाश्त ना हो, वो बहुत कम होता है कि किसी किसी को डाइक्लोफेनिक से आराम ही नहीं मिल रहा, वो पहले से ही खा रहा था, तो फिर उसको डाइक्लोफेनिक दिया जा सकता है, या सॉरी ट्रामाडोल दिया जा सकता है, या उसको डाइक्लोफेनिक का इंजेक्शन लगेगा। दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ है, स्टेरॉइडल इंजेक्शन, वो भी टॉपिकल लोकल जगह पे। क्या होता है कि आपने अक्सर सुना होगा कि कई कई ऑर्थोपेडिशियन ऐसा बोलते हैं कि भाई अगर आपको ये दवाइयाँ दी हैं मैंने, इनसे आराम नहीं मिलता है तो आपको मैं एक इंजेक्शन लगाऊंगा जिससे आपको आराम मिल जाएगा, ठीक है, कभी दर्द ही नहीं होगा। तो क्या होता है, स्टेरॉइडल इंजेक्शन लगाते हैं उसी जगह पे जहाँ पे दर्द हो रहा है। एड़ी में हो रहा है तो एड़ी में लगाएंगे, हाथ में हो रहा है तो हाथ में लगाएंगे, ज्वाइंट में ही लगाएंगे, ठीक है। हालांकि स्टेरॉइडल इंजेक्शन इंट्रामस्कुलर लगाना है वो तो खैर डेल्टॉइड मसल पे या कमर पे कहीं पे लगाएंगे, लेकिन जिस जगह पे आर्थराइटिस है वहाँ पे भी लगा देते हैं, तो उससे भी आराम मिलता है। डेक्सा हो सकता है, मिथाइल प्रेडनिसोलोन हो सकता है, बहुत सारे स्टेरॉइडल इंजेक्शन्स होते हैं, तो इनको भी लगाया जा सकता है एक बार, सिर्फ एक बार, ठीक है। अगर इससे आराम नहीं मिलता है पेशेंट को तो platelet plasma sorry platelet plasma rich plasma therapy होती है एक, उसमें भी दिया जाता है। इसमें क्या होता है कि प्लाज्मा होता है जो रिच प्लाज्मा जिसके अंदर प्लेटलेट्स होती हैं, उसी का इंजेक्शन भर के उस जगह पर लगाना जहाँ पे आपको आर्थराइटिस हो रहा है, तो उसे बोलते हैं क्या, P R P, platelet rich plasma. ये थेरेपी है, एक बार में काम नहीं होता, इससे कंटिन्यूसली होता है, लंबे समय तक चलती है, तो इससे भी आराम मिल जाता है प्लेटलेट प्लाज्मा थेरेपी से भी, ठीक है। उसके अलावा सर्जिकल प्रोसीजर्स होते हैं। देखो अब इतना करने के बाद आदमी दो दो महीने तक डाइक्लोफेनिक खा रहा है फिर भी आराम नहीं मिल रहा है, या उसने स्टेरॉइडल टैबलेट भी खाई है, स्टेरॉइडल इंजेक्शन लगवा लिए, फिर क्या होता है, सर्जरी पे आता है। भाई देखो, नी रिप्लेसमेंट, कोई भी जॉइंट का रिप्लेसमेंट करवाना होता है, जाहिर सी बात है कार्टिलेज घिस गया है, सिनोवियल फ्लूइड नहीं है, तो वो हड्डियाँ टकराएंगी, दर्द होगा। ये सारी दवाइयाँ आपके सिर्फ और सिर्फ पेन मैनेजमेंट को करेंगी। और जो भी मैं आपको पेन मैनेजमेंट किया है, दर्द को, सूजन को कम करने की दवाइयाँ, इस दौरान आपको आपकी डाइट पे भी ध्यान देना पड़ेगा, एक्सरसाइज करना होगी कुछ, इस तरह से आर्थराइटिस से कंट्रोल किया सकता है। उसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया कि सर्जिकल होता है, नी नी रिप्लेसमेंट हो सकता है, एथ्रोस्कोपी होती है। इनमें क्या होता है, पूरा पूरा एक जॉइंट ही चेंज कर देते हैं, ठीक है, चाहे वो हिप जॉइंट हो, शोल्डर का यहाँ का जॉइंट हो, उसमें चेंज कर देते हैं, इम्प्लांट डाल के हो जाता है। दोस्तों उसके बाद एक और थेरेपी होती है डीमार्ड, मतलब कि ये बहुत लास्ट का ऑप्शन होता है। पहले आदमी इंजेक्शन लगाएगा, टैबलेट देगा, steroidal rich plasma therapy, exercise कर लो, फिजियोथेरेपी कर लो, नी रिप्लेसमेंट तक की नौबत आ जाती है, सर्जरी कर सकते हैं। तो खैर अब इस दौरान क्या होता है कि आदमी ये भी ट्राई करता है कि भाई आप डीमार्ड थेरेपी इस्तेमाल कर सकते हैं। डीमार्ड क्या होता है भाई, disease modifying anti rheumatoid drugs, ये होती हैं दवाइयाँ। तो इनके क्या कुछ समय तक कोर्स चलाया जाता है, हालांकि ये रूमेटॉइड की दवाइयाँ नहीं होती हैं, इनसे आराम मिलता है, इम्यून सप्रेशन होता है, क्योंकि जो मैंने आपको बताया आर्थराइटिस, ये सब क्या होता है, इम्यून ऑटो इम्यून डिजीजेस हैं एक प्रकार की। तो इसमें क्या होगा कि ये जो आर्थराइटिस की वजह से जो जॉइंट का डैमेज हो रहा है उसको कम कर देगा, या हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ने नहीं देगा। तो ये बीमारी जो है आर्थराइटिस, ये कंट्रोल होने लगती है। ये ख़त्म नहीं करेगी लेकिन इसको कंट्रोल कर लेगी, तो आदमी बच जाता है कि ठीक है भाई सर्जरी नहीं कराना पड़ी हमको। तो इसमें बेसिकली क्या है, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वाइन है वो चलाया जाएगा, जो मलेरिया का ड्रग है, जाहिर सी बात है। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वाइन 200 मिलीग्राम टैबलेट चलाया जाता है। उसके अलावा सल्फाजोलाजाइन चलाया जाता है, 500 मिलीग्राम का टैबलेट्स, मैथोक्सट्रेक्सनेट चलाते हैं, यही है दोस्तों, ठीक है। और है दोस्तों क्या, लिफ्लूनोमाइड, लिफ्लूमाइड, ये ड्रग्स इसमें चलाई जाती हैं आर्थराइटिस में। तो दोस्तों यही होता है आर्थराइटिस का मैनेजमेंट। यहाँ पे एलोपैथिक में सिर्फ और सिर्फ इसको मैनेज किया जाता है। आप पेन किलर दे सकते हैं, आप स्टेरॉइडल इंजेक्शन या गोलियां दे सकते हैं, एक्सरसाइज करा सकते हैं, फिजियोथेरेपी करा सकते हैं और सर्जरी कर सकते हैं या डी मर्ड थेरेपी होती है वो कर सकते हैं। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको सुबह शाम समय समय पर मिलते रहेंगे। अगर आपने हमारा दूसरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दूसरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पर भी आपको इंटरेस्टिंग टॉपिक्स मिल जाएंगे। तो मैं हूं शिवम, आप देख रहे थे Gyanear द मेडिकल चैनल। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।